हाय, MATLAB के इस ट्यूटोरियल में आपका स्वागत है। इस ट्यूटोरियल में हम जानेंगे कि वेरिएबल क्या होता है और वेरिएबल का इस्तेमाल MATLAB में किस प्रकार से किया जाता है। वेरिएबल वेरिएबल एक नाम होता है जो एक वैल्यू को स्टोर करके रखता है। उस वैल्यू को हम कभी भी चेंज कर सकते हैं, इसलिए इसे वेरिएबल कहा जाता है। वेरिएबल शब्द में वेरी आता है, जिसका मतलब होता है जो चेंज हो सके। तो वेरिएबल का नाम वही रख सकते हैं और उसकी वैल्यू को हम कभी भी चेंज कर सकते हैं, इसलिए इसको वेरिएबल कहा जाता है। देखिए इसको क्रिएट कैसे किया जाता है MATLAB में। एक वेरिएबल का नाम सोच लीजिए, हमने सोचा VAR, यह नाम हो गया, उसको असाइन करना एक वैल्यू, तो असाइनमेंट ऑपरेटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा which is is equal to symbol. तो VAR is equal to eight। जैसे ही हम ये लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो आप वर्क स्पेस में देख सकते हैं एक वेरिएबल क्रिएट हो गया जिसकी वैल्यू 8 हमने स्टोर करवाई है। इस वैल्यू को आप चेंज कर सकते हैं, VAR is equal to nine भी कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पे वर्क स्पेस में आपकी वैल्यू चेंज हो चुकी, VAR is equal to fifty eight भी आप कर सकते हैं। तो आप देखिए 58 वैल्यू अब हो गई है वेरिएबल की। इसका मतलब वेरिएबल एक नाम होता है जिसकी वैल्यू को आप चेंज कर सकते हैं। आगे ट्यूटोरियल्स में हम इसके बारे में और जानकारी हासिल करेंगे।